Hi all my starseed 999 family, welcome back to the channel. I hope guys आप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे, साथ ही साथ पॉजिटिव अफर्मेशंस देते रहोगे। तो जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है, आज हम रीडिंग करने वाले हैं Major Breakthrough आपकी ज़िंदगी में होने वाला है, ठीक है। Major Breakthrough का मतलब होता है महत्वपूर्ण सफलता या फिर महत्वपूर्ण उपलब्धि आपके ज़िंदगी में होने वाली है। वो कब तक होगी हम टाइमलाइन भी देखेंगे, साथ ही साथ वो क्या Major Breakthrough रहेगा आपकी ज़िंदगी का वो भी हम इस रीडिंग में कवर करेंगे, राइट। तो पाइल्स के तौर पर आपके नाम के इनिशियल्स रखे हैं मैंने, ओके, क्योंकि ऐसे रखती हूँ तभी आप लोग, अ, रीडिंग चेकआउट करते हो गाइस, ठीक है। एंड साथ ही साथ यहाँ पर ना कुछ एनर्जीज भी लूंगी मैं, ठीक है। पाइल नंबर वन के लिए रहेगा ये नाम के इनिशियल्स, I hope आपको दिख रहे हैं, ठीक है। एंड वहां पर pick a card निकलता है आपके लिए, वो रहेगा wow, it's the garden and the gate, ठीक है, कार्ड नंबर थर्टी। सो ये पाइल नंबर वन रहेगा, ओके। जिनको, जिनको इनिशियल के हिसाब से नहीं जाना है गाइस, आप pick a card के हिसाब से रीडिंग को चेकआउट कर सकते हैं, राइट। पाइल नंबर टू के लिए रहेगा ये नाम के इनिशियल्स एंड वहां पर पिक कार्ड रहेगा। पाइल नंबर टू के लिए pick a card रहेगा गॉडेसेस ऑफ द मून, जाहिर तौर पर guys, okay. First new moon है एंड इसके वजह से यहाँ पर गॉडेसेस ऑफ द मून का कार्ड निकला है, ठीक है। सो यस, I hope आपने आपकी जो पाइल है वो चूज करी है। तो इसके जो टाइम स्टैम्प्स रहेंगे ये कमेंट सेक्शन में भी रहेगा, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी रहेगा, ठीक है। सो चलिए बढ़ते हैं पाइल नंबर वन से शुरुआत करते हैं। क्या Major Breakthrough आपकी जिंदगी में होने वाला है? Let's begin with pile one people. Hi my dear stars, pile one people, welcome on your reading guys. तो आज की जो रीडिंग रहेगी कि Major Breakthrough आपकी ज़िंदगी में होने वाला है, ये कब तक होगा हम इस रीडिंग में चेकआउट करेंगे, टाइमलाइन भी हम एंड में देखेंगे। एंड यहाँ पर आपने जो पाइल चूज की है या फिर आपके जो नेम के लेटर्स आपने चूज किए हैं ये वाले हैं, ठीक है। एंड जिनको नेम लेटर के हिसाब से नहीं जाना था तो आपने पाइल चूज की है वो है गार्डन एंड द गेट का। Okay my dear pile one people, आपकी एनर्जी ना मुझे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पॉजिटिव भी दिख रही है, साथ ही साथ ना काफ़ी आप लोग मुझे पावर में हो ऐसा दिख रहे हो गाइस, ठीक है। ये पावर आपके तजुर्बे से हो सकता है, आपके एक्सपीरियंसेस की वजह से हो सकता है, राइट। या फिर मैं कहूँ तो पाइल नंबर वन, आपने ना अब तक काफ़ी कुछ झेला हुआ है, देखा हुआ है, आपकी उम्र यहाँ पर मुझे ज़्यादा दिख रही है। जहाँ तक ये कार्ड थर्टी है तो थर्टी से अबाव है, मतलब थर्टी प्लस हो सकते हो, थर्टी फाइव प्लस है, फोर्टी प्लस, फिफ्टी प्लस भी आप लोग हो सकते हो गाइस, ठीक है। पाइल नंबर वन, मुझे कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी ऐसे भी फील हो रही है कि आप लोग ना कुछ रिचुअल्स कर रहे हो, ठीक है। ये रिचुअल्स आपके लाइफ के सुधार के लिए है, अपलिफ्टमेंट के लिए है, बेटरमेंट के लिए है। आपके कुछ प्रेयर्स हो सकते हैं, मैनिफेस्टेशंस हो सकते हैं कि जिसके चलते ना आप लोग काफ़ी, मैं कहूँ तो पर्टिकुलर हो, स्पेसिफिक हो अपने चॉइस को लेकर, अपने डिज़ायर्स को लेकर, ठीक है। एंड कहीं ना कहीं ऐसा भी हो सकता है कुछ व्यूअर्स पाइल वन के कि ना जब तक आपके मैनिफेस्टेशंस पूरे नहीं होते, प्रेयर्स नहीं होते, स्पेसिफिक सिचुएशंस आपकी तरफ नहीं आती ना, आप अपने कंफर्ट जोन में हो पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। आप ना खुद को प्रोटेक्टेड रख रहे हो, यूनिवर्स के छत्रो छाया में आप लोग खुद को सेफ रख रहे हो, ठीक है। कोई भी बुरी बला आप, आप तक ना आए, कोई भी सिचुएशंस आप तक ना आए, ठीक है, कोई भी अघटित आपके साथ ना हो, इस तरीके से आप थोड़े से मुझे प्रोटेक्टेड भी दिख रहे हो। एंड that's मैंने कहा कि कुछ रिचुअल्स पाइल नंबर वन आप लोग कर रहे हो, ठीक है। रिचुअल्स कुछ भी हो सकते हैं गाइस, आपके हिसाब सबको लेना है, राइट। ये जैसे कि मैंने कहा, ये रिचुअल्स कैंडल मैनिफेस्टेशन हो सकता है, वाटर मैनिफेस्टेशन हो सकता है, विची विची क्राफ्ट भी हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए, विच क्राफ्ट हम जिसे बोलते हैं, ठीक है, वो भी हो सकता है। पाइल नंबर वन के व्यूअर्स कुछ यहाँ पर खुद टैरो रीडर्स हो सकते हैं, एस्ट्रोलॉजर हो सकते हैं, अकल्ट से रिलेटेड आपके कुछ इंटरेस्ट हो सकते हैं, या फिर इसमें आप कुछ ग्रो करना चाहते हो, या फिर इसमें आप लोग कुछ आगे करना चाहते हो, ऐसी मुझे एनर्जी पाइल नंबर वन से मिल रही है। जाहिर तौर पर general reading है गाइस, ठीक है, पॉजिटिवली लेना है एंड जितना रेजोनेट होता है वही आप तक आपको लेना है, राइट। पाइल नंबर वन के लिए देखते हैं हम tarot कार्ड से अभी क्या निकलता है, ठीक है। आज मैं यहाँ पर चक्रा tarot cards यूज करने वाली हूँ, ठीक है, ये वाले। Let's see pile number one के लिए Major Breakthrough क्या रहेगा यूनिवर्स, let's see. लेकिन पाइल वन आप लोग ना काफी पावर में हो, आप अपने एनर्जी में हो, आपकी ऊर्जा जो है मुझे बहुत ही पॉजिटिव वाइब्रेशंस दे रही है, ठीक है, पॉजिटिविटी दे रही है आपके एनर्जी से, ठीक है। काफी हाई एनर्जी में भी हो सकते हो आप लोग पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। ये रीडिंग सुन सुन के हो सकता है, या फिर यूनिवर्स से जुड़ाव रहकर भी हो सकता है कि आप अपने पावर में हो, जोश में हो गाइस, ठीक है। You are completely confident कि यूनिवर्स मेरे तरफ ये लेकर आएँगे, that's why आप लोग थोड़े से प्रोटेक्टेड मुझे दिख रहे हो गाइस, ठीक है। Let's see pile number one के। लेकिन ना यहाँ पर कुछ व्यूअर्स तो ओवर प्रोटेक्टेड भी मुझे दिख रहे हैं कि अपने कंफर्ट जोन में है, ठीक है। कुछ व्यूअर्स की एनर्जी गाइस वन परसेंट ही हो सकता है कि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल रहे हो, अपॉर्चुनिटीज को देख नहीं रहे हो, या फिर ना मैंने कहा कि जो कड़वे पल थे या फिर जो भी बिटरनेस था आपकी ज़िंदगी का, ठीक है, जो पास्ट हो सकता है उसके वजह से भी हो सकता है गाइस कि आप थोड़े से सहमे हुए हो, डर में हो, या फिर ना कदम उठाने का थोड़े से हिचकिचाहट है आपकी, या फिर ना थोड़े से आप डर रहे हो, ओके। या ये ऐसे मुझे यहाँ पर मैसेजेस मिल रहे हैं guys, right. Let's see pile number one के लिए एनर्जी क्या निकलती है अभी। ओके, थ्री ऑफ अर्थ है, that is three of pentacles, ठीक है। हम्म ओके, पाइल नंबर वन यहाँ पर स्ट्रांगली आपकी राशि टॉरस होगा, कैप्रिकॉर्न हो सकते हो आप लोग, ठीक है। जरूरी नहीं हम लोग और भी राशियाँ देखेंगे, लेकिन यहाँ पर अर्थ, अर्थ की एनर्जी that means कहीं ना कहीं टॉरस होगा, कैप्रिकॉर्न रहोगे पाइल नंबर वन, ठीक है। काफी मैं कहूँ ना पाइल नंबर वन अभी आपके जीवन में लॉट ऑफ ऐसे सिचुएशंस आ रही है ना कि जहाँ पर आप खुद अपने लाइफ के करता धरता रहोगे या फिर ना जो भी आ, कोने आपकी जिंदगी में मिसिंग है, ठीक है, वो तो कहीं ना कहीं यूनिवर्स भर देंगे, लेकिन इस इसमें ना कलर भरने का काम आप लोग करने वाले हो, ठीक है। And this is like a major breakthrough pile number one आपकी जिंदगी में, ठीक है। क्योंकि मैंने कहा कि यहाँ पर कुछ ना कुछ आप लोग कर रहे हो, इसका फल है कि अभी आगे जाके लोग आपके टैलेंट को समझने वाले हैं, आपको रिकग्नाइज करने वाले हैं, आपको मानने वाले हैं। किसी के साथ कोलैबोरेशन आपका हो सकता है, किसी के साथ पार्टनरशिप हो सकता है, कुछ मिलके इकट्ठा आप लोग करने वाले हो, ठीक है। मतलब ना लोग आपको अभी समझने वाले हैं, जानने वाले हैं, आपके टैलेंट्स को समझने वाले हैं, आपके प्रोफाइल को समझने वाले हैं, राइट। एंड इसी के चलते लोगों के तरफ से एक ना हेल्पिंग हैंड कहूँ या फिर एक पार्टनरशिप कहूँ, ये आपके लिए आएगा, जो कि आपके लिए मेजर ब्रेक थ्रू रहेगा पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। ये मेन एनर्जी आपके लिए निकली है गाइस, ठीक है। बॉटम में भी है इट्स टू ऑफ पेंटिकल्स। मैंने कहा थोड़ा सी हिचकिचाहट है pile number two, pile number one people, pile two के, पाइल टू के व्यूवर्स कुछ हो सकते हैं गाइस, ठीक है। थोड़े से आप लोग डामाडोल हो रहे हैं, थोड़े से कंफ्यूज हो रहे हैं, ठीक है, अपने लाइफ को लेकर, अपने सिचुएशन को लेकर, अपने प्रेयर्स को, प्रेयर्स को लेकर भी आप लोग थोड़े से डर रहे होंगे या फिर ना थोड़े से मैं कहूँ तो डाइसी हो सकता है आपका नेचर, ठीक है। Pile number one people, let's see guys, अभी tarot का सबको क्या बता रहे हैं, ठीक है। मेजर ब्रेक थ्रू आपकी जिंदगी का क्या होगा पाइल नंबर वन के लिए, major breakthrough for pile one, okay. And reading को पूरा सुनिए गाइस, क्योंकि ना मैं बहुत सारी चीज़ें रीडिंग में बताती हूँ, क्योंकि मुझे पता है आप लोगों को टाइम नहीं होता है। एंड यस, मेरी जो रीडिंग्स रहती है वो एक घंटे तक तो नहीं रहती है, एक घंटे से कम ही रहती है, ठीक है। एंड मैं जो भी बताती हूँ आपको motivation भी बताती हूँ, कुछ रेमेडीज भी बताती हूँ, कुछ सिचुएशंस भी आपको बताती हूँ। दैट्स मैंने चक्रा का जो tarot डेक है वो यूज़ किया है, ठीक है। सो इससे आपके लिए और क्या मैसेजेस निकलते हैं वो हम देखते हैं, ठीक है। Pile number one, you have your queen of cups की एनर्जी, पहली एनर्जी, ओके, बहुत ही स्ट्रॉन्ग एनर्जी निकली गाइस, ठीक है। You have your ace of wands की एनर्जी जाहिर तौर पर, एंड वन मोर लेते हैं, it's king of wands. Wow, pile number one people, it's a major breakthrough. And मैंने कहा था यहाँ पर लोग जुड़ने वाले हैं, ठीक है। जाहिर तौर पर यहाँ पर आपकी जिंदगी में कोई पर्सन है जो जुड़ने वाले हैं, ठीक है। ये मेल भी हो सकती है, फीमेल भी हो सकती है। ये कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी को अपलिफ्ट करने वाले हैं या फिर आपकी जिंदगी इनके वजह से अपलिफ्ट होने वाली है गाइस, ठीक है। So this is a major breakthrough pile number one के लिए। बॉटम में भी चेकआउट करते हैं, इट्स स्टार की energy. Wow, beautiful my dear pile one people, ठीक है। यस, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग राशि मैंने कहा, कहा था कि टॉरस होगा, कैप्रिकॉन रह सकते हो, कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो भी कुछ व्यूअर्स है, एरीज लियो sagittarius है। एरीज लियो sagittarius यहाँ पर मुझे बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट दिख रही है आपकी राशि गाइस, ठीक है। कुछ व्यूअर्स यहाँ पर एक्वेरियस भी हो सकते हैं, ठीक है, दैट इज वाटर साइन। तो fire energy and water sign यहाँ पे बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग निकला है पाइल नंबर वन के लिए, ठीक है। यस my dear pile one, कहीं ना कहीं मैं देख पा रही हूँ ना अभी मेजर ब्रेक थ्रू, मैंने जैसे कि कहा कि जो सारे जो ब्रेक थ्रू ना आपकी जिंदगी के, वो आपकी विश के लिए गाइस, ठीक है। आपकी विश हो सकती है, आपकी तमन्ना हो सकती है, आपकी ख्वाहिश हो सकती है जो कहीं ना कहीं आप बरसों से मांग रहे हो या फिर अरसे से मांग रहे हो, ठीक है। एक लंबा समय हो सक, हो सकता है आपका my dear pile one people की ना जो अरमान आपके दिल में छुपे हुए हैं, ठीक है। इन अरमानों को कहीं ना कहीं आप लोग जाहिर नहीं कर पा रहे हो या फिर ना बता नहीं रहे हो या फिर एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो, तो वो सिचुएशन मेजर ब्रेक थ्रू के चलते आपके जीवन में आने वाली है। ये ब्रेक थ्रू किसी पर्सन के लिए है, ये ओहदे के लिए है, आपके पोजीशन के लिए है, आपकी दिली ख्वाहिश के लिए है, आपके मैनिफेस्टेशंस के लिए है, आपकी आ, आपके हार्ट चक्रा के रिलेटेड है my dear pile one people, ठीक है। एंड ये मेजर ब्रेक थ्रू कहीं ना कहीं आपके जिंदगी को एक नई दिशा दिखाएगा, एक नया वे आउट दिखाएगा, आपके डिजायर्स इससे पूरे होंगे, आपके लाइफ के हर एक मसले जो है इस ब्रेक थ्रू के चलते पूरे होंगे, ठीक है। तो एज ऑफ वॉन्ड्स है, कहीं ना कहीं आप अपने जिंदगी के क्वीन या किंग बनने वाले हो आगे जाके, okay. This is a major breakthrough pile number one people, ठीक है, जैसे कि मैंने कहा गाइस, ठीक है। यहाँ पर स्पेसिफिकली किसी पर्सन के रिलेटेड ही क्वेश्चन रह सकता है पाइल नंबर वन के लिए, ओके। स्पेसिफिकली पर्सन है, बहुत ही कम व्यूवर्स रहेंगे कि जॉब करियर पोजीशन के लिए आप लोग की रीडिंग देख रहे हो या सुन रहे हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर स्ट्रांगली कोई पर्सन है आपके आसपास गाइस जो आपसे सुलह करना चाहता है, जो बात करना चाहता है, आपसे एक नई शुरुआत करना चाहता है। भले ही आपके बीच में कुछ मसले हैं, कुछ दूरियां हैं, कुछ सिचुएशंस ऐसे हैं कि ये रिश्ता आपकी तरफ नहीं आ रहा है, ये पर्सन आपकी तरफ नहीं आ रहा है, ठीक है। मदर फादर फिगर हो सकती है, फैमिली का मसला हो सकता है, ठीक है। आप तमाम कोशिश तो कर रहे हैं, खुद को साबित करने की कोशिश कर रहे हो या फिर ना खुद के बारे में दूसरों को पॉजिटिविटी देने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन फिर भी ना कुछ ना कुछ मसला है, आप में दूरियां है, लॉन्ग डिस्टेंस है, बट कहीं ना कहीं ना आप दोनों का रिकंसिलेशन मुझे यहाँ पर दिख रहा है। This is like a major breakthrough, okay. ये महत्वपूर्ण बदलाव आपकी जिंदगी में होगा गाइस, ठीक है। ये बदलाव कहीं ना कहीं आपको बहुत ऊंचाई तक लेकर जाएगा गाइस, ठीक है, बहुत ऊंचाई तक लेकर जाएगा कि एक बड़ी विश पूरी होते मुझे दिख रही है गाइस। हो सकता है जाने अनजाने आपने टूटते तारे से कुछ मांगा होगा, ओके, आपने इमोशंस को आपने वेस्ट किया है या फिर इमोशंस इन्वेस्ट किया है, ऐसा भी मैं कह सकती हूँ। तो वही एक आपका गुड डीड्स रहेगा, अच्छे कर्म रहेंगे, ओके। जो खोया है आपने कहीं ना कहीं यूनिवर्स अभी सारी तौर से आपको वो प्रदान करेंगे, आपकी झोली में वो प्रदान करेंगे my dear pile one people, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं पाइल नंबर वन पीपल आप लोग ना, मैं कहूँ तो आपने अब तक काफी कष्ट देखे हैं, परिश्रम देखे हैं। मैंने कहा यहाँ पर कुछ व्यूअर्स है कि आपकी उम्र यहाँ पर बहुत ज्यादा है, ठीक है। एंड इसी के चलते यहाँ पर मैसेज निकला था कि कोई ना कोई कोलैबोरेशन आपकी तरफ आ रहा है, कोई पार्टनरशिप आपकी तरफ आ रहा है, कोई ऐसे पर्सन आपसे जुड़ेंगे ना कि जिसके चलते आपकी जिंदगी का एक महत्वपूर्ण बदलाव घटेगा, pile number one people, right.
एंड यस, ये मैंने जैसे कि कहा, ये कोई फीमेल भी हो सकती है, मेल गाइस, आपके हिसाब से आपको लेना है, ठीक है। लेकिन पार्टनरशिप दिख रहा है, बिजनेस कोलैबोरेशन मुझे दिख रहा है, आपके जो डिजायर्स रहेंगे, ठीक है, डिजायर्स यहाँ पर डांसिंग हो सकता है आपका, सिंगिंग हो सकता है, राइट, या फिर आपके टैलेंट सबको शो करना है, ठीक है, जिसके चलते आप लोग ना आ, कोशिश कर रहे हो, राइट, तो कहीं ना कहीं वही टैलेंट्स को यहाँ पर नवाजा जाएगा, रिकग्नाइज करा जाएगा एंड यही आपके लिए ब्रेक थ्रू रहेगा कि जहां पर आपकी विश पूरी होगी, ओके, जहां पर आपके सारे डिजायर्स पूरे होंगे जो आप अरसे से हाथ में लेकर बैठे थे, बैठे थे या बैठे हैं, pile number one people, right. And कुछ वर्ड्स के लिए हो सकता है ये कोलैबोरेशन, ये पार्टनरशिप लॉन्ग डिस्टेंस का भी रहे, ठीक है, लॉन्ग डिस्टेंस मतलब इंडिया का भी रह सकता है, आउट ऑफ इंडिया का भी रह सकता है, या फिर आपका जाना हो सकता है, या फिर आपका लोकेशन भी चेंज हो सकता है। पाइल नंबर वन पीपल के लिए आपसे जैसे रेजोनेट होता है वही लेना है गाइस, राइट, क्योंकि यहाँ पर ना किंग की एनर्जी दोबारा निकली गाइस, ठीक है। तो लॉट ऑफ पीपल आपकी जिंदगी में इंस्पिरेशन रहेंगे या फिर ना आपकी लाइफ को इंस्पायर करने का काम करेंगे, my dear pile one people, ठीक है। एंड कहीं ना कहीं इससे आपकी जीत तो मुकम्मल है, इससे आप लोग जीतने तो वाले ही हैं, ओके। यहाँ पर कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है जॉब करियर के चलते भी आपका सवाल है, जाहिर तौर पर वह पोजीशन, वो अधिकार, वो ओहदा, वो गद्दी आपको प्राप्त होने वाली है आपके कंपनी की तरफ से, आपके बिजनेस की तरफ से, या फिर आपके बिजनेस में, ठीक है। कुछ व्यूअर्स के लिए ये आपका फैमिली बिजनेस भी रहे, ठीक है। अगर आपका सवाल है आपके जॉब के चलते, करियर के चलते, आंसर इज यस, आपकी जिंदगी में वो ब्रेक थ्रू आ रहा है, राइट। एंड इसके लिए आपको रेडी रहना है क्योंकि आपकी जिंदगी में ना lot of people, lot of लोगों की एंट्री मुझे यहाँ पर दिख रही है, जहां पर लोग आपको देख रहे हैं, निहार रहे हैं, आपकी प्रोफाइल्स को खंगाल रहे हैं, राइट। एंड उसी के बेसिस पर ही इनका आना आपकी जिंदगी में महत्वपूर्ण बदलाव को लेकर आ रहा है, महत्वपूर्ण सफलता आपकी जिंदगी में आ रही है इन लोगों के वजह से, my dear pile one people, correct. तो यहाँ पर हम लोग अभी गाइडेंस लेते हैं आपके लिए क्या रहेगा, ठीक है। हम्म, सब कुछ पॉजिटिव है गाइस, ओके। पाइल वन के लिए पॉजिटिव ही निकला है, यहाँ पर कुछ भी निगेटिव नहीं निकला है। लेकिन मैंने जैसे कि कहा कि आपने कंफर्ट जोन से बाहर निकली है, ठीक है। अगर आप कंफर्ट जोन से बाहर निकलते हैं, जाहिर तौर पर ये टैलेंट्स को आप शो कर पाओगे, आपके स्किल्स को आप शो कर पाओगे, राइट। ये कुछ वर्ड्स की एनर्जी की ना अपने कंफर्ट जोन में रिजर्व बन चुके हो गाइस, तो रिजर्व नहीं बनना है, ओपन रहिए। मैं समझ सकती हूँ आपका इंतजार हो सकता है, आपका संयम हो सकता है, राइट, जिसके चलते हो सकता है कि आपकी एनर्जी भी डाउन रहे, राइट। लेकिन यहाँ पर ब्रेक थ्रू के चलते लॉट ऑफ पॉजिटिविटी आपकी तरफ आ रही है, तो इसके लिए आपको रेडी भी रहने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। मेंटली आप लोग मुझे बहुत ही स्ट्रांग बनते हुए दिख रहे हो, ये मुझे मैसेज चैनल हुआ है गाइस, ओके।
तो यूनिवर्स आपको बता रहे हैं look at the bigger picture. मैंने कहा ना आपकी जिंदगी में भी बिगर पिक्चर आ रहा है गाइस, ठीक है। क्वीन, किंग एंड दोबारा किंग निकला है गाइस, ठीक है। So it's a bigger picture. यहाँ पर स्टार की भी एनर्जी है, तो it's a big big major breakthrough आपकी जिंदगी का वाकई में होने वाला है my dear pile one people. And that's why यहाँ पर बता रहे हैं कि look at the bigger picture, बड़े बदलाव को देखिए, इस मेजर परिवर्तन को अपने जिंदगी में अपनाइए जो अभी यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। ये तीर कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपके लिए छोड़ रहे हैं, ओके। दैट्स वाई आपको अपने दृष्टिकोण को बदलना है, अपने नजरिया को बदलना है माय डियर पाइल वन, ठीक है। You have your the answers you need are coming definitely, ठीक है। अब जो खोज रहे हो, जो जानने की कोशिश कर रहे हो, जो करना चाहते हो, जाहिर तौर पर वो आपके समीप है, वो आ रहे हैं आपकी तरफ, ठीक है। लेकिन आपको खुले रहना है, ओके, ओपन माइंडेड रहना है, अपने हार्ट चक्र को ओपन करना है गाइस, ठीक है। जैसे हम हार्ट चक्र को ओपन करते हैं, रिसीविंग मोड में रहते हैं, जाहिर तौर पर वो हमारे जिंदगी में आता ही आता है, इसे कोई रोक नहीं सकता है, ना कि कोई बदल सकता है। So nothing is impossible in this world, okay. Let's see pile number one के लिए टाइमलाइन क्या रहेगा अभी इस मेजर ब्रेक थ्रू के चलते टाइमलाइन क्या रहेगा पाइल वन के लिए, टाइमलाइन क्या है universe. So you have your tentative timing is difficult in work, okay. See कुछ डिफिकल्टीज अगर रहेंगे, ओके, तो यहाँ पर आपको अपनी मदर की हेल्प लेनी है, ठीक है। यहाँ पर एक कमेंट सेक्शन में मुझे, अ, कमेंट मिला था कि मदर ना हो तो क्या करें। सी मदर अगर नहीं है तो जिनको आप माँ मानते हो, ठीक है, या आपकी मामी हो गई, चाची हो गई, या फिर आपकी बड़ी बहन भी हो सकती है, ठीक है। कोई फेमिनाइन एनर्जी रहेगी कि जो माँ के, फिर माँ के ओहदे के करीब है, जाहिर तौर पर उनकी हेल्प आपको लेनी है, ठीक है। सो यहाँ पर डेफिनेटली किसी लोगों का समावेश है आपकी जिंदगी में, ओके। तो अगर कुछ डिफिकल्टीज है आपके करंट लाइफ में तो आपको अपनी मदर की हेल्प लेनी है, सिस्टर की हेल्प लेनी है जो आपसे बड़ी है उम्र में एंड जिनको आप माँ का दर्जा देते हो, राइट। यस, तो वन मोर हम लेते हैं आपके लिए पाइल नंबर वन के लिए इन 26 डेज डेफिनेटली। अगर आप हेल्प लेते हो जाहिर तौर पर 26 दिनों में आपके लिए मेजर ब्रेक थ्रू बन जाएगा, ठीक है। सो बॉटम में भी हम लोग चेकआउट करते हैं माय डियर पाइल वन आपके लिए क्या रहेगा। इट्स इन 19 डेज, ठीक है। सो कुछ वर्स के लिए 26 दिन है एंड कुछ वर्स के लिए 19 डेज, 19 दिन है गाइज, ठीक है। आपके हिसाब से लेना है एंड general reading है, ये टाइमिंग जो है ये टेंटेटिव टाइमिंग है, ये आपकी पर्सनल रीडिंग नहीं है गाइज, राइट। आई होप आपको दिख रहा है, ओके, अभी दिख रहा है शायद, ठीक है, okay. So yes my dear pile one people, ये थी आपके लिए रीडिंग मेजर ब्रेक थ्रू के चलते। इस रीडिंग को क्लेम करना ना भूलिए, साथ ही साथ मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए and like share and subscribe करना ना भूलिए गाइस, ठीक है। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.
Hey my dear stars pile two people, welcome on your reading guys. तो आज की जो रीडिंग रहेगी all about major breakthrough आपकी ज़िंदगी में होने वाला है, वो कब तक रहेगा इस रीडिंग में हम लोग चेकआउट करते हैं, राइट। टाइमलाइन में मैं आपको बताऊंगी, साथ ही साथ Major Breakthrough आपकी ज़िंदगी में क्या होने वाला है वो हम इस रीडिंग में डिटेल में देखते हैं गाइस, ठीक है। रीडिंग, रीडिंग जो है कहीं ना कहीं आपको एंड तक सुनना है गाइस, क्योंकि बहुत सारे व्यूवर्स जो है ना ये स्किप करके सुनते हैं, फिर आप कमेंट सेक्शन में मुझे क्वेश्चंस करते हो, राइट। तो मैं काफ़ी सारी चीज़ें इस रीडिंग में बताती हूँ। मेरी रीडिंग ज़्यादा लंबी नहीं होती है, वो एक घंटे से कम ही रहती है, ठीक है। मैक्सिमम 45 मिनट से कम ही रहती है, ठीक है। So my dear pile number two people, आपने चूज किया है ये वाले नाम के इनिशियल्स, ओके। एंड अगर आपके नाम के इनिशियल्स के हिसाब से आपको नहीं जाना था तो आपने चूज किया है वो है गॉडेसेस ऑफ द मून का कार्ड, ठीक है। Yes my dear pile number two, आपकी एनर्जी ना मुझे ऐसी फील हो रही है गाइस कि वाकई में आप अपने ना जर्नी में हो, आप अपनी सक्सेस की जर्नी में हो, ठीक है। सक्सेस चाहते हो, सफलता चाहते हो, कामयाबी चाहते हो, सच्चा पार्टनर चाहते हो, सच्चा हमसफर चाहते हो, राइट। लेकिन हो सकता है my dear pile number two people, आप ना अपनी लाइफ को लेकर कंफ्यूज्ड हो, या फिर मैं कहूँ ना तो काफ़ी सारी चीज़ें आपकी जो अंतरात्मा आपको बताती है, आपकी जो हायर सेल्फ आपको बताती है, या फिर आपको सपनों के माध्यम से कुछ ना कुछ गाइडेंस भी देती है, ठीक है। ये गाइडेंस एंजल नंबर्स के थ्रू हो सकता है, रीडिंग्स के थ्रू हो सकता है, वीडियोस के थ्रू हो सकता है कि आपको ना कुछ ना कुछ संकेत मिलते हैं यूनिवर्स की तरफ से। लेकिन हो सकता है my dear pile number two आप थोड़े से ना कंफ्यूज रहते हो, थोड़े से ना मैं कहूँ तो ज़्यादा ही कंफ्यूज रहते हो गाइस, ठीक है। बार बार जो आपकी एनर्जी ना वो आपके सक्सेस के बीच आती है, ऐसा मैं कह सकती हूँ। मतलब ना आपके कुछ प्लान्स हो सकते हैं, गोल्स हो सकते हैं, लेकिन जो आपकी ऊर्जा बार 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 बदलती है ना, उसके चलते my dear pile number two people अभी भी आप लोग अपने सक्सेस की तरफ नहीं बढ़े हो, या फिर सक्सेस आपसे के एक कदम दूर है, ऐसा मैं कह सकती हूँ my dear pile number two, ठीक है। लेट्स सी आपके लिए अभी एनर्जी क्या निकलती है, Major Breakthrough आपकी जिंदगी में क्या होगा my dear pile number two के लिए। कुछ व्यूअर्स है यहाँ पर गाइस कि आप लोग ना मून रिचुअल्स करते हैं, या फिर अभी जो न्यू मून आने वाला है वहां पर आप लोग मून रिचुअल्स करोगे, ऐसा मुझे संदेश मिल रहा है या फिर चैनल हो रहा है मैसेजेस, ठीक है। करते हो अच्छी बात है गाइस, ओके, लेकिन ना कहीं ना कहीं आपको अपनी हायर सेल्फ की भी सुननी है, जो यूनिवर्स आपको संकेत देते हैं उसको भी आपको सुनना है या फिर उस पर आपको गौर करना है, right. Let's see pile number two के लिए एनर्जी क्या रहेगी यूनिवर्स। वाव, देखिए जस्टिस की एनर्जी, ठीक है। So this is like a major breakthrough, ठीक है। जस्टिस कहीं ना कहीं Major Breakthrough को ही दिखाता है गाइस, ठीक है। यस, यहाँ पे स्ट्रांगली आपकी राशि जरूरी नहीं, general reading है, हम लोग और भी राशियां देखेंगे यहाँ पर।
लेकिन स्ट्रांगली आपकी राशि यहाँ पर लिब्रा हो सकती है, आपके बर्थ चार्ट में कहीं ना कहीं लिब्रा यहाँ पर रहेगा my dear pile number two, ठीक है। यहाँ पर बॉटम में भी चेकआउट करते हैं, देखिए टेन ऑफ वाटर। हम्म, मैंने कहा ना सक्सेस ये आपकी जिंदगी के सभी कप्स के रिलेटेड है गाइस, ठीक है। सभी कप्स मतलब एक कप नहीं, मतलब एक पहलू नहीं आपकी जिंदगी का। आप ना अपने अपने लाइफ के हर कप में सक्सेस चाहते हो, आपके हर लाइफ के पहलू पर आप लोग सक्सेस चाहते हो, right. And this is like a major breakthrough आपकी जिंदगी का होने वाला है कि इन्हीं सारे कप्स को लेकर, इन्हीं सारे पहलू को लेकर आपकी जिंदगी में जस्टिस फाइनली आपको मिल रहा है यूनिवर्स की तरफ से, गॉड की तरफ से। आप जिस भी शक्ति को मानते हो, ये कहीं ना कहीं आपके जिंदगी का एक बड़ा फैसला या फिर महत्वपूर्ण बदलाव घटेगा आने वाले समय के लिए। हम लोग टाइमिंग, टाइमलाइन यहाँ पर निकालेंगे my dear pile number two people, ठीक है। ये मेजर ब्रेक थ्रू कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी के जो भी कर्म है ना my dear pile to, ठीक है, ये चाहे आपके अच्छे कर्म हो या बुरे कर्म, सी बुरे कर्म तो हम लोग यहाँ पर नहीं कह सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो आपके अच्छे कर्म है ना वो ही, वही कहीं ना कहीं आपको अपनी जस्टिस दिलवाएगा, वही कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी को न्याय दिलवाएगा my dear pile number two people, right. Let's see, हम tarot कार्ड से भी देखते हैं कि जस्टिस किसके रिलेटेड है या फिर आपकी जिंदगी में ब्रेक थ्रू किसके रिलेटेड है my dear pile number two, ठीक है। महत्वपूर्ण बदलाव आपके लिए क्या रहेगा my dear pile number two के लिए। Let's see, you have here it's six of swords की energy, okay, six of swords, तो gemini लिब्रा एक्वेरियस आप लोग रह सकते हो, ठीक है। Then you have emperor की एनर्जी, एरीज साइन आप लोग रह सकते हो। And you have here six, sorry, seven of coins की एनर्जी, सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, ओके। एंड बॉटम में भी हम लोग चेकआउट करते हैं Aries sign, Taurus, Virgo, Capricorn, right. Bottom में भी हम लोग चेकआउट करते हैं इट्स प्रिंसेस ऑफ सोर्ड्स, ठीक है, that means हम जिसे बोलते हैं पेज ऑफ सोर्ड्स, ठीक है, तो Gemini Libra Aquarius, and you have your two of swords, okay. So swords की एनर्जी मुझे ज्यादा प्रोमिनेंट दिख रही है पाइल नंबर टू। सोर्ड्स कहीं ना कहीं बताता है कि मेंटल स्ट्रेस, ठीक है, जो कि मैंने कहा यहाँ पर कि आपकी एनर्जी ना कई बार फ्लक्चुएट होती है या फिर आप डिसीजंस को लेकर थोड़े से कंफ्यूज रहते हो, अपने लाइफ में कंफ्यूज रहते हो, राइट। एंड ना कई बार हो सकता है गाइस कि ना आप ना सिचुएशन से भागने की कोशिश करते हो, फिर गिव अप एनर्जी में रहते हो, राइट। लेकिन यहाँ पर यूनिवर्स बता रहे हैं कि गिव अप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप जिस भी फ्लो में जा रहे हो, जिस भी सिचुएशन की तरफ जा रहे हो, कहीं ना कहीं वो आपको आगे जाके मेजर ब्रेक थ्रू देगा ही देगा, इसमें कोई संदेह नहीं है गाइस, ठीक है। कहीं ना कहीं हम जो डिसीजंस लेते हैं ना, ओके, या फिर कुछ वर्ड्स हो सकते हैं कि आप अपने ना डिसीजंस पे बहुत ज़्यादा फर्म हैं कि मुझे यही करना है, मुझे अगला वे आउट करना है, मुझे डिफरेंट जॉब की तरफ जाना है, डिफरेंट पर्सन की तरफ जाना है, ओके, स्पेसिफिक लाइफ पार्टनर चाहिए, स्पेसिफिक गोल्स के लिए, गोल्स के लिए आप लोग यहाँ पर इंतजार कर रहे हो, हायर पोजीशन के लिए इंतजार कर रहे हो, फिनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए इंतजार कर रहे हो, राइट।
तो काफी सारे प्लान्स आपके दिमाग में घूम रहे हैं my dear pile number two people, ठीक है। एंड इसके चलते हो सकता है कि आप अपना डिसीजंस को लेकर थोड़े से कंफ्यूज रहते हो, लेकिन यहाँ पर यूनिवर्स बता रहे हैं कि कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपकी जिंदगी में जो क्लैरिटी चाहिए वो क्लैरिटी अभी यूनिवर्स मेजर ब्रेक थ्रू के तहत देंगे, ठीक है। बट इसके लिए आपको ना मेंटली थोड़ा सा काम रहने के लिए कहा जा रहा है। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है my dear pile number two people decision को लेकर, तो मेडिटेशन आप कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि अगर आप मेडिटेशन करोगे ना तो जो आपका है, जो आपका पोजीशन है, जो आपका जॉब है, जो आपका एक अपलिफ्टमेंट है, या फिर मैं कहूँ तो जो आपके लिए बनाया गया है ना, ठीक है, वही मेजर ब्रेक थ्रू के चलते वो आपकी जिंदगी में आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपके मेंटल स्ट्रेस को कम करना है, आपके लिए जो उचित नहीं है, जो पर्सन उचित नहीं है, जो सिचुएशन उचित नहीं है, उससे निकल जाइए गाइस, निकल जाइए, ओके। जो उचित नहीं है उससे निकलिए, अननेसेसरी गिव अप करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। या फिर जो आपको बहुत बर्डन करता है ना, उससे कहीं ना कहीं निजात पाने की कोशिश करिए, ठीक है। कॉर्ड कटिंग के लिए भी मैं यहाँ पर कह सकती हूँ कि यहाँ पर है कुछ व्यूअर्स की ना किसी पर्सन को लेकर आप थोड़े से डाइसी हो या फिर अपना डिसीजन नहीं ले पा रहे हो गाइस, ठीक है। एंड ये चीज आपको बहुत ज्यादा कुरेद रही है, परेशान कर रही है। ये पर्सन आपका स्पाउस हो सकता है, आपका पार्टनर हो सकता है, या लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है, राइट, जिसके लिए आप लोग यूनिवर्स से डिवाइन जस्टिस मांग रहे हो। ये आपका डिवोर्स केस भी हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए, ठीक है। डिवोर्स केस ये फैमिली के चलते भी हो सकता है, स्पाउस के चलते भी हो सकता है गाइस, ठीक है। आपकी सब सबको लेना है, लेकिन स्ट्रांगली यहाँ पर पाइल नंबर टू के लाइफ में ना किसी पर्सन के रिलेटेड ही कोई मसला यहाँ पर चल रहा है, ओके। और इसके चलते ही यहाँ पर यूनिवर्स ने पहली चीज बताई कि जस्टिस मिलेगा, आपको वरी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको सिर्फ फेयर रहना है सिचुएशन के लिए, फेयर रहना है अपने गोल्स के लिए, अपने इंट्यूशन के लिए, ठीक है। जब अपनी इंट्यूशन के आप सुनते हो या फिर इंट्यूशन मार्ग पर आप लोग चलते हो ना गाइज, ओके, वही आपके लिए ब्रेक थ्रू रहेगा my dear pile number one people, pile number two people. कुछ वर्ड्स पाइल वन के हो सकते हैं। एंड that's why यहाँ पर मून के एनर्जी के साथ साथ जस्टिस की एनर्जी निकले। मतलब अगर आप अपने अंतरात्मा की आवाज को सुनते हो, उसको परखते हो, यूनिवर्स के गाइडेंस को समझते हो, संकेत को समझते हो, जाहिर तौर पर फिर आपकी जिंदगी को दिशा जो है ये यूनिवर्स आपको दिखाएँगे। And this is like a major breakthrough pile number two people, correct. तो यहाँ पर ये मेजर ब्रेक थ्रू कहीं ना कहीं आपके लाइफ के हिसाब से आपको लेना है, ठीक है। ये अगर पर्सन है, जाहिर तौर पर आप अपने स्पेसिफिक पर्सन को मीट कर लोगे, आपका स्पेसिफिक पर्सन आपकी जिंदगी में आ जाएगा, आपका पोजीशन आ जाएगा, आपका जॉब आ जाएगा, फिनेंशियल स्टेबिलिटी यहाँ पर मुझे एक फाउंडेशन बनता हुआ दिख रहा है, ठीक है। सी इमीडिएटली इमीडिएटली कोई पैसों की बरसात तो नहीं होगी आपकी जिंदगी में, लेकिन इसके लिए आपको ना फाउंडेशन क्रिएट करने के लिए कहा जा रहा है, मेहनत करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है।
एंड आप एंड आपके लिए जो रास्ता बनाएंगे ना यूनिवर्स, उस रास्ते पर आपको चलना है गाइस, ठीक है। वही आपकी जिंदगी का मेजर ब्रेक थ्रू रहेगा my dear pile number two people, ठीक है। लेकिन मेजर ब्रेक थ्रू के चलते कहीं ना कहीं पाइल नंबर टू पीपल यहाँ पर ना कोई स्पेसिफिक पर्सन आपकी तरफ आ रहा है, ये तो पक्का है गाइस, ठीक है। ये पर्सन आपको ऑफर दे सकता है या फिर मैरिज ऑफर दे सकता है, पोजीशन ऑफर दे सकता है, राइट। आपको वो शाही ताज या शाही गद्दी मिलेगी जिसके आप लोग हकदार हो my dear pile number two people, ठीक है। आप लोग कोशिश कर, आप लड़ रहे हो गाइस, ठीक है। एंड इसके लिए हो सकता है कि आप लोग काफी ऑनलाइन पोर्टल्स भी खंगाल रहे हो, आप लोग कोशिश कर रहे हो, आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हो इन चीजों को, राइट, आप मांगने की कोशिश कर रहे हो, राइट। तो वो सारी चीजें ब्रेक थ्रू के चलते आएगा, लेकिन इसके लिए आपको ओपन माइंडेड रहना है, सिचुएशंस को देखना है, ठीक है। एंड जो आपके लिए सही है उसके लिए ओपन रहना है गाइस, जो आपके लिए गलत है ना उसके लिए कट ऑफ करना है आपको, ठीक है। तो टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी कहीं ना कहीं बता रहा है आंखें खोलना है, सिचुएशंस को देखना है, परखना है, तभी जाके आपको डिसीजन लेना है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके जिंदगी की जिंदगी में तरक्की लेकर आएगा, ग्रोथ लेकर आएगा, यानी सारे टर्म्स पे रहेगा, ओके। सारे टर्म्स मतलब ये फिनेंशियल ग्रोथ है, सक्सेस है, ट्रेजर है, या फिर मैं कहूँ तो, अ, बिजनेस है, राइट, मैरिज हो गया, बच्चे हो गया, राइट। टेन ऑफ पेंटाकल्स मतलब ये सारे तौर पर, सारे तौर पर ये मेजर ब्रेक थ्रू आपके लिए रहेगा पाइल नंबर टू पीपल, जो आपकी जिंदगी को बदल देगा, जो आपकी जिंदगी में काले बादलों को छाट देगा, या फिर मैं कहूँ ना तो एक नया, नया सवेरा आप लोग देखोगे इस ब्रेक थ्रू के चलते my dear pile number two people, ठीक है। यहाँ पर ना कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है गाइस, कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज मुझे चैनल हो रहा है कि आपकी शादी ना आने वाले समय में रहे, ठीक है। शादी यहाँ पर मुझे होते हुए दिख रही है गाइस, ये पता नहीं किन के लिए मैसेज मुझे मिला है, लेकिन ये डेफिनेटली मैसेज मुझे मिला है। कोई पर्सन आपकी तरफ ना जस्टिस लेकर आ रहा है एंड दिस जस्टिस कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी का मेजर ब्रेक थ्रू रहेगा, ठीक है। ये शादी आपकी जिंदगी का मेजर ब्रेक थ्रू रहेगा my dear pile number two people, ठीक है। ये शादी हो सकता है, बच्चे हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए, फिनेंशियल लक हो सकता है, प्रॉस्पेरिटी हो सकती है, ओके। लेकिन इसके लिए यूनिवर्स आपके लिए फाउंडेशन बनाएंगे, मेहनत करना है, मेहनत के दम पर ही कहीं ना कहीं ये ब्रेक थ्रू आपकी जिंदगी का एक बड़ा महत्वपूर्ण फैसला रहेगा, बड़ा महत्वपूर्ण सफलता, सफलता रहेगा my dear pile number two people, ठीक है। तो इसके लिए आपको ओपन माइंडेड भी रहना है गाइस, प्रोफाइल्स को देखना है, खंगालना है, या फिर ऑनलाइन पोर्टल देखना है, आप लोग कर रहे हो गाइस, ओके। और आपको मेहनत करनी है, जाहिर तौर पर ये इसके जो रिजल्ट्स आपको मिलकर ही रहेंगे, कहीं नहीं जाएगा my dear pile number two, ठीक है। Let's see, क्योंकि ना आपकी रीडिंग में ना सोर्ड्स की एनर्जी ज्यादा निकलेगा गाइस, ठीक है। ये यहाँ पर सोर्ड है, यहाँ पर सोर्ड है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, ओके। तो यहाँ पर इसके लिए मैंने कहा कि मैंने कहा कि मेडिटेशन आपको करना है गाइस, ठीक है, क्योंकि ना मेडिटेशन से कहीं ना कहीं आप अपने लाइफ की ना सही मार्ग पर जाओगे, सही दिशा पर जाओगे। अभी कौन सी मेडिटेशन आपको करना है, स्पेसिफिकली अगर मैं कहूँ तो सेवन चक्रा मेडिटेशन आप कर सकते हो गाइस, ठीक है। एंड ये न्यू मून के टाइम अगर आप करते हो ना, न्यू मून फुल मून के टाइम, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, बेहतर रहेगा। क्योंकि ना कुछ व्यूअर्स ऐसे भी है ना कि आ, कुछ स्ट्रेस के वजह से हो सकता है कि आप ना रातों को सो नहीं पाते हो गाइस, ठीक है। आप अपने सपनों को समझ नहीं पाते हो, संकेत को समझ नहीं पाते हो, राइट। जाहिर तौर पर आपको संकेत तो मिल रहा है गाइस, ठीक है। यानी ऐसा संकेत है कि चारों दिशा से आपकी जिंदगी में ये रोशनी की किरण आपकी तरफ आएगी गाइस, ठीक है। बट ये संकेत को समझने के लिए आपको अपने माइंडसेट को ओपन करना है my dear pile number two, ठीक है। बर्डन लेकर नहीं बैठना है गाइस कि कैसा होगा, क्या होगा, कब आएगा, ठीक है। ऐसे बर्डन लेकर नहीं बैठना है। अगर आप बर्डन लेकर बैठते हो तो जाहिर तौर पर आप सिचुएशन को कभी देखोगे ही नहीं, इस पर्सन को कभी नहीं देखोगे, इस ऑफर्स को कभी नहीं देखोगे, करेक्ट, यस। तो let's see guys, pile number two के लिए अभी एडवाइस निकलता है, ठीक है। इस रीडिंग के रिलेटेड एडवाइस क्या रहेगा my dear pile number two के लिए। You have your guys, it's believing in the impossibles, जाहिर तौर पर गाइस, ठीक है। इम्पॉसिबल हमारे जिंदगी में कुछ नहीं होता है, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि इम्पॉसिबल चीज है, बिलीव करिए कि सब कुछ पॉसिबल यूनिवर्स आपके लिए करेंगे, गॉड आपके लिए करेंगे गाइस, ठीक है। बिलीव करिए कि इम्पॉसिबल चीज भी पॉसिबल होती है my dear pile number two people, right. And that's why यहाँ पर सोच की एनर्जी निकली गाइस। ऐसी ही सोच की एनर्जी नहीं निकल रही है क्योंकि आपके दिमाग में ये चीजें हैं कि सब कुछ इम्पॉसिबल है, कुछ होता नहीं है। लेकिन यहाँ पर यूनिवर्स ने आपको गाइडेंस के तौर पर बताया है, बिलीव करिए इन इम्पॉसिबल थिंग, ठीक है। जाहिर तौर पर आपके सब कुछ पॉसिबल कर देंगे अगर आप बिलीव करते हो तब, राइट, करेक्ट। तो अभी बॉटम में भी हम लोग चेकआउट करते हैं मेडिटेट एंड कंटेम्पलेट। मैंने क्या कहा था गाइस, ठीक है, ये तो कार्ड अभी आखिर में निकला है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि मेडिटेशन आपको करने के लिए कहा जा रहा है। अगर आप मेडिटेशन करते हो तो आपके लिए इम्पॉसिबल चीजें भी पॉसिबल होने लगेंगी, pile number two people, correct. So meditation करिए, मेडिटेशन से ही आप अपने गोल्स को अप्रोच कर लोगे, आप आपके जो टफ साइकिल है वो भी एंड हो जाएंगे, ठीक है। The end of tough cycle approaches definitely. ये कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी के सारे टफ साइकिल, जो भी पेन है, जो दर्द है, जो मेंटल स्ट्रेस है, उसका कहीं ना कहीं एंड कर देगा my dear pile number two people, and you will be ready for the possible things, okay. See, जैसे आपके लिए एनर्जीज निकली ना, उसी बेसिस पर ही आपको गाइडेंस भी निकल रहा है गाइस। एंड वही मैंने आपको अपनी साइकिक लेवल की रीडिंग के तहत भी बताया, करेक्ट। तो यस my dear pile two, अभी टेंटेटिव टाइमिंग देखते हैं कि इस मेजर ब्रेक थ्रू के लिए टाइमिंग क्या रहेगा पाइल नंबर टू के लिए। Let's see pile number two के लिए टाइमिंग क्या रहेगा।
ओके, सो आपके लिए टाइमिंग निकलता है इन नवंबर मंथ। ओके, तो एंड ऑफ नवंबर भी कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है कि ये ब्रेक थ्रू रहे एंड ऑफ नवंबर, ठीक है। आज की जो तारीख है वो अभी एंड ही है, ओके, हालांकि दो तीन दिन बचे हैं अभी, तो एंड ऑफ नवंबर कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है या फिर अगले नवंबर तक ये चला जाएगा ब्रेक थ्रू, ठीक है। आपकी रीडिंग के हिसाब से आपको लेना है गाइस, आपके सिचुएशन के हिसाब से आपको लेना है। और देखते हैं अभी पाइल नंबर टू के लिए you have here in four months, ठीक है। सो मेजर ब्रेक थ्रू आपकी जिंदगी में फोर मंथ्स में रहेगा, ठीक है, विद इन फोर मंथ्स में रह सकता है guys, right. Bottom of deck भी चेकआउट करते हैं विद इन सिक्स मंथ्स, ठीक है। सो नवंबर, ये, ये नवंबर रह सकता है, नेक्स्ट नवंबर रह सकता है, and four months, four to six months का समय है कि ये मेजर ब्रेक थ्रू आपके लिए आएगा या होगा, ठीक है। महत्वपूर्ण उपलब्धि या महत्वपूर्ण सफलता इन टेंटेटिव टाइमिंग्स के हिसाब से आपकी जिंदगी में आएगा, ठीक है। कुछ ओवर्स के लिए ट्वेंटी टू डेज भी रह सकता है गाइस, ठीक है। Yes my dear pile number two people, ये थी आपके लिए reading guys, and I hope guys आपसे रेजोनेट जरूर करा होगा। यस, मुझे कम से बताना ना भूले, इसे क्लेम करना ना भूले। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.